Hello guys and welcome to onlyias। और आज की इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे अपनी वीकली मैपिंग सीरीज और इस वीडियो में हम वीक 3 ऑफ मे मंथ के जितने भी Important Places in News हैं उनको डिस्कस करेंगे। गाइस, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आप सभी को हमारे प्रारंभ बैचेस के बारे में बताना चाहूँगा जो कि 2023 के लिए चालू हो चुके हैं। अब देखिए, यहाँ पर आपको वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे एनसीईआरटी के, प्री एंड मेंस के, सीसैट के, extra marks booster topics, weekly current affairs, everything will be included. Okay, इसके साथ ही साथ you will also get 15 months current affairs. And with this study material, specially our 21 GS books at your doorstep, और सारे लेक्चर्स की पीपीटीज भी प्रोवाइड की जाएगी आपको। ओके, इसके अलावा at last you will get complete test series, NCERT की हो चाहे वीकली एमसीक्यू टेस्ट हो, प्रीलिम्स के टेस्ट हो, फुल लेंथ टेस्ट हो, सेक्शनल टेस्ट हो, everything you will get here. Okay, so you can give a try to this batch. अगर आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो you can contact on our website और you can go to our website that is video dot onlyias dot in. Okay, so now let's come to the video. So चलिए चालू करते हैं हम अपने पहले आर्टिकल से, which is about Ramgarh Vishdhari sanctuary. देखिए, जो रामगढ़ विषधारी सेंचुरी है वो राजस्थान के बूंदी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। आप सभी कोटा के बारे में तो जानते होंगे, जहां पर जेई की तैयारी होती है। सो दिस इज कोटा और उसके पास आपको मिलेगा बूंदी। ठीक है, अब देखिए, पहली बार इसे 1982 में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया था। ठीक है, at that time it was called as Ramgarh Vishdhari sanctuary. और इसे राजस्थान के एक act, that is Rajasthan wild life and bird protection act 1951 के अंदर बर्ड सेंचुरी का दर्जा दिया गया था। This is important to remember. ठीक है, अभी अभी क्या हुआ है रिसेंट में कि जो स्टेट गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान है उसने भाई एनटीसीए से अप्रूवल मांगी। What is NTCA? That is National Tiger Conservation Authority. उससे उसने बोला कि भाई हमारी जो रामगढ़ विषधारी सेंचुरी है आप इसको टाइगर रिजर्व बनाने का अप्रूवल दे दो। तो उसने बोला ठीक है चलिए हम दे देते हैं। ओके, अब यहाँ पर आपको एनटीसीए के बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। देखो, एनटीसीए एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, दैट इज लीगल बॉडी है, which comes under wild life protection act of 1972। ठीक है, इंपॉर्टेंट फैक्ट टू रिमेंबर, यहाँ पर आपको ट्रैप किया जा सकता है यूपीएससी के द्वारा। इसके अलावा it comes under ministry of environment forest and climate change. ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अब देखो, जो हमारा रामगढ़ विषधारी सेंचुरी है उसमें आपको बहुत सारे एनिमल्स देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल इंडियन वॉल्फ, ठीक है, फिर leopards, striped hyena, see this is hyena, okay, not striped hyena but hyena. इसके बाद sloth bear, golden jackal, chinkara, nilgai and fox. ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत सारी historical, cultural and natural places भी देखने को मिलेगी, जिसमें सबसे फेमस है रामगढ़ पैलेस। ये आपने बहुत सारी मूवीज़ में देखा होगा, बहुत ही आलीशान पैलेस है। उसके अलावा भीमलत, देखो दिस इज भीमलत, ये भी आपको यहाँ देखने को मिलेगा। ओके, अब देखो ये जो रामगढ़ टाइगर रिजर्व है उसका कंप्लीट प्लान है ये। This will be the core zone. आपने इसके बारे में पढ़ा होगा कि ये कोर जोन होता है जहाँ पर लगभग ह्यूमन इंटरफेरेंस होती है, उसको अवॉइड किया जाता है। ओके, इसके बाद ये होता है बफर जोन। ठीक है, उसके अलावा एक और जोन होता है बट वो यहाँ पर नहीं बनाया जा रहा है। ओके, So this you have to remember. इसके अलावा यहाँ पर और भी कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स हैं, जैसे सरिस्का टाइगर रिजर्व, ये देखो यहाँ पर। इसके बाद रणथंभौर नेशनल पार्क, फिर यहाँ पर मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व। देखो ये राजस्थान के जितने भी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स या टाइगर रिजर्व है उसको याद करने की एक ट्रिक की शॉर्ट्स बनाई थी मैंने, एक बार शॉर्ट्स में चेक कर लेना, वहाँ मिल जाएगी। ओके, अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में, which is about Ujh multipurpose project. देखो आप सभी जानते होंगे कि India और पाकिस्तान ने Indus river water treaty sign की थी, ठीक है, जिसके तहत जो ऊपर की तीन रिवर्स हैं, that is Indus, यहाँ पर देखो इंडस, झेलम और चेनाब, ये दी गई थी किसको? पाकिस्तान को। ओके, और जो नीचे की तीन ट्रिब्यूटरीज हैं that is Ravi, Beas और सतलज, ये किसको दी गई थी? India को। अब जो India है ना, वो अपना पूरा वाटर जो था वो यूज़ नहीं कर पा रहा था, मोस्ट ऑफ वाटर कहाँ चला जाता था? पाकिस्तान में चला जाता था। लेकिन अब India ने डिसाइड किया कि भैया हम अपना जितना भी वाटर है इन रिवर्स पे उनको कंप्लीटली यूज़ करेंगे। तो उसके लिए इंडियन गवर्नमेंट क्या करने वाली है अभी रिसेंट में, बल्कि बहुत टाइम से चल रहा है, बहुत टाइम से न्यूज़ रहती है, पहली बार नहीं आई है, एक डेढ़ साल से दो साल से चल रही है, कि जो रावी है ना, रावी की एक ट्रिब्यूटरी है which is called as Ujh, उसके ऊपर एक उज मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट बनाया जाएगा। और याद रखिएगा जो उज मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है which comes under Jammu and Kashmir के Kathua district. Kathua district is very very important, ठीक है। आपको पता है लाइक 1965 वॉर में इट वाज वेरी इंपॉर्टेंट, अगर यहाँ पर कब्जा हो जाता कठुआ में तो like it was quite impossible for India to win the war, but this was the great strategy of Lal Bahadur Shastri, उन्होंने सेकंड फ्रंट ओपन कर दिया था, तो पूरा जो प्रेशर था कठुआ से हटके पीछे चला गया था। ओके, तो कठुआ इज वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखना इसको जम्मू एंड कश्मीर में। इसके बाद next article is about the cyclone Asani and cyclone Karim. देखो जो साइक्लोन का कंप्लीट डिस्क्रिप्शन है वो तो भैया आपको स्टैटिक में पढ़ना पड़ेगा, यहाँ पर वो नहीं पढ़ा सकता मैं because it is a mapping series, but I will tell you about both the cyclones कि क्या चल रहा है इनके बारे में। ओके, तो देखो जो साइक्लोन आसानी है और साइक्लोन करीम है, ये दोनों कहाँ पर आए हैं? इंडियन ओशन रीजन में आए हैं, ठीक है। जो दोनों के दोनों साइक्लोन थे यहाँ पर सेम लैटिट्यूड रीजन में फॉर्म हुए थे, मतलब एक, एक ही जगह फॉर्म हुए थे, लेकिन अब ये लोग सेपरेट हो रहे हैं, ड्रिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। जो नीचे जा रहा है ऑस्ट्रेलिया की तरफ जो जा रहे हैं, ठीक है, उस साइक्लोन को नाम दिया गया है साइक्लोन करीम, किसके द्वारा? सेशल्स के द्वारा, ठीक है, सेशल्स के द्वारा साइक्लोन करीम नाम दिया गया है। ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की तरफ जा रहा है। वेयर एज जो करीम है, सॉरी जो हमारा आसानी है वो बे ऑफ बंगाल में है, ठीक है, और ये ज़्यादा स्ट्रांग है as compare to cyclone Karim, ठीक है। साइक्लोन करीम कहाँ जा रहा है? ऑस्ट्रेलिया की तरफ नीचे, ठीक है, और ये नाम किस द्वारा गया है? सेशल्स के द्वारा। वेयर एज यहाँ पर जो ऊपर है हमारा आसानी, ये नाम किसने दिया है? श्रीलंका ने दिया, याद रखिएगा, ठीक है। चलो श्रीलंका किसी और वजह से भी न्यूज़ में आया, अभी तक तो उनकी इंटरनल क्राइसिस ही बहुत चल रही है, ठीक है। तो दोनों याद रखना लोकेशन कहाँ है, और ये ट्विन साइक्लोन है, ठीक है, इंडियन ओशन रीजन में, ये भी आपने नहीं भूलना है। फाइन, चलो मूव करते हैं अगले आर्टिकल में, विच इज अबाउट लुम्बिनी। ठीक है, लुम्बिनी आप सभी जानते हैं, it is birth place of Lord Buddha. Fine, देखो अभी रिसेंट में हुआ क्या है, जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी और जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं विच इज़ शेर बहादुर देउबा, इन्होंने सिक्सटीन्थ ऑफ मे को क्या किया, international centre for Buddhist culture and heritage की फाउंडेशन रखी कहाँ पर, लुम्बिनी में। आप सभी जानते हैं लुम्बिनी कहाँ लोकेटेड है, नेपाल में लोकेटेड है। ये क्यों फेमस है, बिकॉज यहाँ पर गौतम बुद्धा का बर्थ हुआ था। अब देखो जो हमारी बुद्धिस्ट लिटरेचर्स हैं उसमें इस जगह को बुलाया जाता था प्रतिमोक्ष वन। प्रतिमोक्ष वन का मतलब होता है सिन फ्री फॉरेस्ट, मतलब यहाँ पर कोई भी अपराध आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब देखो जो लुम्बिनी है इसको बनाया गया था कोल कोलिया क्लान के किंग थे जिनका नाम था अंजना। ठीक है, इन्होंने इसको बनवाया था अपनी महारानी रूपा देवी या फिर रूमिन देवी के लिए। ठीक है, अब देखो इसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत सारी बुद्धिस्ट प्लेस पता होनी चाहिए। उससे पहले देखो यहाँ पर लुम्बिनी पैलेस है ये। ठीक है, ऐसा माना जाता है कि इसी जगह पे गौतम बुद्धा का बर्थ हुआ था। तो आप और इमेज देख सकते हैं इसकी गूगल में। इसके अलावा देखो यहाँ पर जो भी बुद्धा से रिलेटेड इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्लेसेस हैं वो यहाँ पर मैंने मैप में मेंशन कर दी हैं या मैप डायरेक्टली कॉपी कर दिया है, तो आप इसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। बुद्धिज़्म हर साल एक ना दो क्वेश्चन आने ही आने हैं। ठीक है, तो उस मैप को डिटेल में पढ़ना। Now the next article is about the Kanheri caves. देखो कन्हेरी केव्स को हम कानागिरी केव्स भी बोलते हैं, याद रखना। अब देखो जो कानागिरी केव्स या कन्हेरी केव्स हैं, इसका लिटरल मतलब होता है ब्लैक माउंटेन्स, बिकॉज ये जो केव्स है ना, इनकी जो कंप्लीट रॉक्स हैं वो ब्लैक हैं। देखो ब्लैक ब्लैक रॉक्स हैं। ठीक है, अब देखो जो कन्हेरी केव्स हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे रॉक कट स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे, फॉर एग्जांपल स्तूपास। इसके अलावा यहाँ पर आपको बहुत सारे केव्स भी देखने को मिलेंगे। इसके अलावा पेंटिंग्स देखने को मिलेगी, बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस देखने को मिलेंगे, रिलीफ्स देखने को मिलेंगे, जो कि वेरी करते हैं फर्स्ट सेंचुरी कॉमन एरा से लेके टेंथ सेंचुरी कॉमन एरा तक। अगर आपको कॉमन एरा जानना है क्या होता है, एडी क्या होता है, बीसी क्या होता है, ठीक है, ये सब के ऊपर एक मेरे एंशिएंट इंडिया का लेक्चर डला हुआ है, उसको आप देख सकते हैं। ठीक है, वहाँ पर क्लियर समझ में आ जाएगा। अब देखो ये रहा कन्हेरी केव्स। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखो इंस्क्रिप्शन देखने को मिल रहा है, ये देखो रॉक कट स्तूपा देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो इट इज़ क्वाइट इंपॉर्टेंट जो आपको पता होना चाहिए। और जो हमारा कन्हेरी केव्स है ना, वो कहाँ पर लोकेटेड है भाई? ये लोकेटेड है संजय गांधी नेशनल पार्क में। और संजय गांधी नेशनल पार्क कहाँ है? ये है मुंबई में। ओके, अब देखो जो संजय गांधी नेशनल पार्क है वहाँ पर एक बहुत ही सुंदर फ्लावर्स मिलते हैं जिनको हम बोलते हैं karvi shrub, actually not flower but kind of shrub, और ये हर आठ साल में एक बार होते हैं। तो अगर आप कभी आप Sanjay Gandhi national park visit करें और आपको मौका मिले तो देख सकते हो आप, अगर आप वो उस एट्थ ईयर में हुए। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आपको लेपर्ड की पॉपुलेशन भी देखने को मिलेगी। So is about Kanheri caves. Now let's move to the next article. Now it's about Vadnagar. अब देखो आप सभी जानते हो जो गुजरात का मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर वडनगर लोकेटेड है। देखो यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेस देख लो, दिस इज वडनगर, फिर गांधीनगर, अहमदाबाद, वडोदरा, सूरत, जितनी भी इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं वो ईस्टर्न साइड में लोकेटेड है गुजरात के, बिकॉज वेस्टर्न साइड ये कच्छ आ जाता है, रण ऑफ कच्छ आ जाता है, तो यहाँ पर लाइक रेगिस्तान टाइप का रीजन है, काफ़ी कम प्रोडक्शन होता है, तो इसलिए लाइक यहाँ पर आपको सब देखने को नहीं मिलेगा, पोर्ट ज़्यादा है यहाँ पर, रिफाइनरीज बहुत ज़्यादा है इस रीजन में, ठीक है। और यहाँ पर जो मेन सिटीज़ है वो ईस्टर्न साइड में बनी हुई है। अब देखो ये जो वडनगर है ये सेंचुरीज पहले, मतलब कई सौ सालों पहले बुद्धिज़्म के लिए काफ़ी जाना जाता था। यहाँ पर एक बहुत ही फेमस बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री भी थी, ये उसका कुछ अवशेष हैं, ठीक है। अब तो काफ़ी रून्स पे हैं, बट काफ़ी फेमस है एक टाइम पे। अगर आप देखोगे वडनगर का मेंशन आपको पुरानास में मिलेगा। इसके अलावा जो यून सांग थे ना, जिन्होंने विजिट किया था हर्षवर्धना के टाइम पे India को, तो उनके ट्रेवलॉग में भी आपको वडनगर का मेंशन मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है which is called as river Kapila, तो यूपीएससी पूछ सकता है कपिला इज ऑन वडनगर और नॉट, ठीक है। इसके अलावा this city famously known for toranas and arches. क्या होते हैं भाई टोरानास और आर्चेस? टोरानास मतलब दरवाजे, आर्चेस मतलब कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर, ठीक है, इस टाइप का जो स्ट्रक्चर होता है, थोड़ा सा पॉइंटेड होता है ना, ताजमहल देखने को मिलता है, उस टाइप का टोराना आर्चेस देखने को मिलेगा। इवन अगर आपको याद होगा जो Solanki style of temple architecture है, उसमें क्या होता है कि जो पूरा टेम्पल होता है ना, उसमें कहीं पर भी डेकोरेशन नहीं होती, लेकिन जो बाहर दरवाज़ा होता है दैट इज टोराना, वो हैविली डेकोरेटेड होता है, ठीक है। अब देखो एक बहुत ही फेमस टोराना है that is called as Kirti Torana, which is also built by Solanki ruler, ठीक है। ये देखो कीर्ति टोराना है, तो ये याद रखना। अब now next article is about Jordan. अब देखो जॉर्डन का capital you should know that is Amman. देखो this is capital of Jordan that is Amman, ठीक है। अब जॉर्डन आप सभी जानते हो एक मिडिल ईस्ट कंट्री है, अरेबियन पेनिनसुला में लोकेटेड है, ये भी जानते होगे। अब इसके आजू बाजू की सराउंडिंग कंट्रीज देख लो एक बार। देखो this is Syria, this is Iraq, Saudi Arabia, Israel और पैलेस्टीन। पैलेस्टीन कैसे? देखो this is West Bank, West Bank आप सभी जानते हो shared by two countries that is Jordan and Israel. अब देखो यहाँ पर जितनी भी इंपॉर्टेंट टेरिटरीज है, फॉर एग्जाम्पल देखो इस गाजा स्ट्रिप हो गई, या फिर हमारा गोलन हाइट्स हो गया, या फिर वेस्ट बैंक हो गया, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने अपने शुरू के एक दो लेक्चर्स में सब कुछ डिटेल में बताया, तो वहाँ पर एक बार चेक कर लेना, रिवीजन करना हो तो, ठीक है। बट उसके अलावा देखो यहाँ पर जो मैंने आपको वेस्ट बैंक में ये बताया था कि बहुत सारी पैलेस्टीनियन टेरिटरीज हैं, तो वो टच होती हैं जॉर्डन से। अब इसके अलावा जो हमारा इसराइल है वो भी यहाँ पर अपनी ऑक्यूपेशन बढ़ा रहा है, ओके, तो ये भी ध्यान रखना आपने। इसके अलावा देखो ये जो यहाँ पर कंप्लीटली लैंड लॉक्ड कंट्री नहीं है, यहाँ जो गल्फ ऑफ अक्काबा में एक पोर्ट है इनका which is called as Al Aqaba, ठीक है, ये इनको एक्सेस देता है गल्फ ऑफ अक्काबा की, देन रेड सी, और फिर फाइनली बाहर हो जाओगे आप, ओके। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रिवर है दैट इज रिवर जॉर्डन। ये देखो दिस इज रिवर जॉर्डन यहाँ पर चल रही है, और जॉर्डन कंट्री की वजह से ही इसका नाम पड़ा है रिवर जॉर्डन, या वाइस वर्सा भी कहना हो तो कह दो, ठीक है। अब देखो दिस इज डेड सी, यहाँ पर आके पूरी कंप्लीट ड्रेन हो जाती है। और यहाँ पर गोलन हाइट से एक और इंपॉर्टेंट सी टच होता है, कौन सा, that is sea of Galilee, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना। अब एक और काम करो आप, कमेंट सेक्शन मुझे ये बताओ कि जो हमारा गोलन हाइट है वो किस किस कंट्री से टच होता है, ठीक है। तो the next article is about Jamaica. देखो Jamaica capital everyone knows it is Kingston, okay. अब किंगस्टन के अलावा यहाँ पर आपको बारबाडोस दिख रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी कॉमेडियन वीडियोस में इसका मेंशन आता है, ठीक है। अब देखो जो कंप्लीट हमारा करेबियन सी है वहाँ पर तीन बड़े इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं। कौन सा? पहला तो आपको पता होगा क्यूबा, ठीक है, दिस इज क्यूबा, ठीक है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट आइलैंड है, बड़ा island, which is called as Hispaniola, ठीक है। इसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट बड़ा आइलैंड है that is Jamaica. Jamaica capital क्या है? किंगस्टन, याद रखना, ठीक है। अब इसके आजू बाजू आपको देखने को क्या मिलेगा? दिस इज, देखो ये हो गया जमाइका दिख रहा है यहाँ पर, ये Cuba, this is Haiti, okay, this is Caribbean Sea, okay, ये सब याद रखना, दिस इज बहामास, ओके। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ध्यान रखना। इसके अलावा यहाँ पर सबसे बड़ी रिवर है ब्लैक रिवर और हाईएस्ट पॉइंट है ब्लू माउंटेन पीक। अच्छा वैसे ब्लू माउंटेन नाम करके हमारे India में भी एक किसी कंट्री का बड़ा सा पीक है वो, तो आप कमेंट सेक्शन में बताओ किस, किस कंट्री का, नॉट किस कंट्री का, एक्चुअली किस स्टेट का है वो, ठीक है। This you have to tell in comment section. So with this we conclude our today's lecture. Now we are going to meet in the next lecture with some more start. Till that time, thank you and have a nice day and Jai Hind.